Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे वक्षीट नमबर 44, क्लास 6th विशे विज्ञान है और ये वक्षीट आपके लिए 10th of December 2021 के लिए शेडिूल की गई है आज की जो वक्षीट है प्यारे बच्चों उसमें हम सजीव एम उनका परिवेश इस चेप्टर को कंटिनू करते हुए आगे पढ़ेंगे सो वक्षी शुकरने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए सो देखे आज की वक्षीट में क्या दिया गया है उद्धीपन, उद्धीपन क्या है? सबी जीव अचानक हुए परिवर्तन पर अनुक्रिया करते हैं वातवर्ण में होने वाले इन परिवर्तनों को क्या कहा जाता है? इनको उद्धीपन कहते हैं जैसे की अचानक अधिक प्रकास होने पर मनुश्यत अथा जानवर अपनी स्थिति के अनुसार अनुक्रिया करते हैं तो स्टूडेंट्स आप सब बच्चों ने अबसर्व किया होगा कि अगर आपका हाथ कभी किसी गरम चीज को लग जाता है तो अचानक से हम अपना हाथ पीछे कर लेते हैं तो अचानक से जब कोई क्रिया होती है उसके प्रती हम रस्पॉंस करते हैं उसके स्थीती के अनुसार हम अनुक्रिया करते हैं जैसे हमारा हाथ किसी गरम चीज को लगा ये उद्धीपन कहलाता है क्या कहलाएगा ये उद्धीपन कहलाएगा और जो हम एकदम से हाथ खीच लेते हैं इसको हम अनुक्रिया कहते हैं जैसे कि अगर हम जैसे आपने touch me not plant यानि चूई मुई के पौदे के बारे में सुना है अगर हम उसको touch करते हैं तो वो अपनी जो पतियां होती हैं उसको fold कर लेते हैं उसको बंद कर लेते हैं तो हमने उसको चूआ वो उसके लिए उद्धीपन था और उसने जो पतियों को fold क वो उसकी अनुक्रिया थी ठीक है उसके बाद देखे अब हमें यहाँ पे दिया गया है आओ अभ्यास करें प्रेशन दिया गया है रसोई घर में अचानक बल्ब जलाने से कौक्रोच किस प्रकार की अनुक्रिया करते हैं तो जैसे ही रसोई घर में हम बल्ब जलाते हैं तो उक्रोच अंधेरे की तरफ भागने लगते हैं उसके बाद नेक्स देखिए आपको दिया गया है क्या सभी सजीवों में स्वसन होता है तो बच्चो स्वसन जो है यानी सास लेना क्या सभी सजीव últimos सास लेते हैं उर्जा मिलती है तो जो हम सांस लेते हैं उससे क्या होता है कि जो हमने बोचन खाया है वो उसका आकसी करण होता है यानि वो एक तरह से जलता है ऑक्सिजन की उपस्तिती में और उसके जलने से हमें उर्जा मिलती है और उस उर्जा का प्रियोग हम अपने द्यानिक चीवन के कार्य करने में करते हैं, कुछ जंतुधों में गैस आदान-प्रदान का तरीका भिन होता है, जैसे की केचवा जो है वो त्वच्छा के दोरा सांस लेता है, यानि जिस तरह हम प्रियावण से यह हवा है उसके द्वारा oxygen लेते हैं ठीक है और जो unused हवा होती है जिसका प्रियोग हम नहीं करते हैं वो हम बाहर निकालते हैं सांस के द्वारा तो केचवा जो है वो तवचा के द्वारा सांस लेता है जबकि जो मचली है वो गेल्स की सहायता से जल में गुली हुई जो ऑक्सिजन होती है उसको अवसोशित कर लेती है इसी प्रकार पौधे भी गैसों का आदान प्रदान जो है वो मुख्यते पत्तियों द्वारा करते है आपको पता है बच्चों कि जो पौधों की पतिया होती है उसके अंदर छोटे-छोटे छिद्र होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं जिनको हम रंद्र कहते हैं और इन रंद्रों के द्वारा ही क्या होता है जो छोटे-छोटे छिद्र होते हैं उनसे वाईयू अंदर आती है और बाद देखे, क्या सजीव में उच्छन होता है, अब आपसे पूछा गया है, क्या सजीव में जो उच्छन होता है, तो बिल्कुल बच्चो जो भी सची होते हैं वो बोजन करते हैं आहार का केवल कुछ ही भाग शरीर के द्वारा उपयोग में आता है यानि जो हम खाना खाते हैं उसका कुछ ही भाग हमारा शरीर उसको प्रियोग करता है बाकी जो है वो अप्षिस्ट के रूप में शरीर से बाहर निकाल देते हैं इस निकालने की जो प्रिक्रिया है उसको हम उत्सर्जन कहते हैं ठीक है यानि शरीर से जो भी पदार्थ हम मल के रूप में निकालते हैं बाहर उसको हम क्या कहते हैं? उस प्रिक्रिया को हम उत्सरजन कहते हैं. उसके बाद next देखिए, next आपको दिया गया है, क्या सभी सजीवों में गती जो है, वो होती है या नहीं? गती क्या सभी सजीवों के द्वारा की जाती है? गती का मतलब एक जगे से दूसरी जगे पर जाना, वो क्या कहलाता है? गती कहलाता है, तो अधिकतर चीव एक स्थान से दूसरे स्थान पर गती करते हैं, पौधे सामानते जमीन से जकड़े रहते हैं, जमीन में फिक्स होते हैं, इसलिए वह गती नहीं करते, परंतु विबिन्न पदार्थ जैसे जल और खनीज एक भाग से दूसरे भाग में जाते रहते हैं, ठीक है? इसलिए हम कह सकते हैं कि जो गती है, वो सभी सजीओं के द्वारा की जाती है, उसके बाद नेक्स देखिए, स्वसन और सांस लेने की प्रक्रिया में क्या अंतर है? तो देखिए, दो चीज़े होती है, एक होता है स्वसन और एक होता है सांस लेना जो सांस लेने की प्रक्रिया है वह कोशिकाओं और परियावरण के बीच सांस लेने और छोड़ने की एक जैविक प्रक्रिया है ठीक है यानि जो हम केवल सांस लेते हैं और परियावरण में छोड़ते हैं तो कोशिकाओं और परियावरण के बीच का जो य इससे की हमें एनर्जी मिलती है उर्जा मिलती है ये एक रासाइनिक प्रक्रिया होती है जो कोशिका के भीतरी होती है ये अपने आप होती रहती है ठीक है इस तरह से आपको इसको याद कर लेना है अब यहाँ पर देखे आपको एक और जो है प्रेशन दिया गया है इसमें द रासाइनिक प्रिक्रिया है तो इस तरह से आप ये वाला प्रशन और एक जो कौकरोच वाला प्रशन हमने किया है दोनों ही प्रशन आप अपनी कौपी में लिख लेंगे तो ये थी प्यारे बच्चो आपकी आज की साइन्स की वाकशीट जिसमें हमने सीखा कि जो सचीव होते हैं उनके क्या-क्या गुण धर्म होते हैं वो सास लेते हैं उनमें स्वसन होता है वो उत्सर्चन करते हैं वो गती करते हैं ठीक है तो ये सारे के सारे गुण वो सचीव में होते हैं तो ये थी आपके आज की science की worksheet I hope सभी बच्चों को ये clear है कोई भी doubt है तो प्यारे बच्चों आप पूछ सकते हो वीडियो अच्छे लगे तो please इसको like कर दीजे share कर दीजे और channel को subscribe कर लीजे so thanks for watching students मिलते हैं next video में next worksheet के साथ take care bye bye have a nice day कर दो कर दो